नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि तृणमूल Congress के एक प्रवक्ता है जिनके लिए मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। एक तरफ उन्हें जमानत मिलती है तो दूसरी तरफ उनकी फिर गिरफ्तारी हो जाती है। तीन दिन में दो बार गिरफ्तार हो चुके हैं। आखिर कौन है तृणमूल Congress के प्रवक्ता जिसके लिए mamata banerjee के करीबी और बंगाल के मंत्री Abhishek Banerjee का दर्द झलका है और वो कह रहे हैं कि लोकतंत्र अब गुजरात में खत्म हो चुका है। आइए विस्तार से इसके बारे में जान लेते हैं। बता दें आपको, तृणमूल Congress के राष्ट्रीय महासचिव Abhishek Banerjee ने आज कहा कि गुजरात में पिछले तीन दिनों में दो बार पार्टी के प्रवक्ता साकेत गोखले की गिरफ्तारी ये दर्शाती है कि लोकतंत्र अब भी खतरे में है। gujarat police ने गुरुवार को महानगरीय अदालत ने जमानत मिलने के कुछ घंटों के भीतर गोखले को मोरबी पुल हादसे पर उनके ट्वीट से जुड़े मामले में गिरफ्तार कर लिया था। अभिषेक ने कहा, gujarat police ने saket gokhale को पिछले तीन दिन के अंतराल में दो बार गिरफ्तार किया, वो भी आदर्श आचार संहिता के प्रभावी रहने के दौरान। उन्होंने कहा कि निर्वाचन आयोग ने पूरी तरह से समर्पण कर रखा है, वो लगातार भाजपा यानी भारतीय जनता पार्टी के अधीन काम कर रहा है। लोकतंत्र अभी भी खतरे में है। गोखले ने एक दिसंबर को एक समाचार एजेंसी का जो एक समाचार क्लिप को ट्वीट किया था, जिसमें सूचना का अधिकार यानी आरटीआई कानून के तहत कथित तौर पर प्राप्त जानकारी के आधार पर यह दावा किया गया था कि पुल हादसे के बाद प्रधानमंत्री Narendra Modi ने मोरबी दौरे पर तीस करोड़ रुपए खर्च हुए थे। उन्होंने लिखा था कि आरटीआई आवेदन में खुलासा किया कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कुछ घंटों के मोरबी दौरे पर तीस करोड़ रुपए खर्च हुए थे। इनमें से पाँच दशमलव पाँच करोड़ रुपए विशुद्ध रूप से स्वागत, इवेंट मैनेजमेंट और फोटोग्राफी पर खर्च हुए थे। वहीं आपको बता दें कि मंगलवार को प्रेस सूचना ब्यूरो ने एक फैक्ट चेक ट्वीट करके उक्त सूचना को गलत होने की बात कही। आपको बता दें कि गोखले द्वारा जो है इस पूरे मामले में जो चीजें कही गई, इसके बाद गोखले के खिलाफ जालसाजी और मानहानिकारक सामग्री प्रकाशित करने के आरोप में प्राथमिकी दर्ज की गई थी। गोखले के खिलाफ जो है जालसाजी और मानहानिकारक सामग्री प्रकाशित करने के आरोप में प्राथमिकी दर्ज की गई थी। छह दिसंबर को उन्होंने मामले में गिरफ्तार कर लिया गया था। बृहस्पतिवार को पुलिस हिरासत की अवधि समाप्त होने के बाद अहमदाबाद की एक अदालत ने गोखले को जमानत दे दी थी। हालांकि उन्हें जल्द ही मोरबी पुलिस द्वारा दर्ज एक अन्य मामले में गिरफ्तार कर लिया गया। पश्चिम बंगाल के सत्तारूढ़ TMC ने गुरुवार देर रात एक ट्वीट में कहा था कि इस घटनाक्रम के मद्देनजर पार्टी ने अपना तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल मोरबी भेजा है। प्रतिनिधिमंडल में TMC की वरिष्ठ नेता डोला सेन, खलीलुर रहमान और असीत मल शामिल है। पार्टी ने कहा कि हम गोखले की बिना शर्त रिहाई की मांग करते हैं। तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं किस तरीके से ये बयानबाजी जो है वो की जा रही है, किस तरीके से सारी चीजें जो है कही जा रही है, जो ये दर्शाता है कि आ, किस तरीके से सारे काम जो है इस वक्त हो रहे हैं जो गलत है। और यही कारण है कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ इस तरीके की बयानबाजी की गई। ये कहा गया कि हादसे के बाद जिस तरीके से इवेंट हुआ उसमें 30 करोड़ रुपए खर्च किए गए और ये गलत खबर जो है ये पोस्ट की गई, जिसके बाद एक फैक्ट चेक में सामने आया कि ये जो इन्फॉर्मेशन इन्होंने डाला ये इन्फॉर्मेशन सरासर गलत इन्फॉर्मेशन है। ये प्रधानमंत्री Narendra Modi पर लांछन लगाने से पहले आप एक बार नहीं सोचते। प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ वो देश के प्रधानमंत्री है, ये बात समझने में विपक्ष को बहुत ज्यादा समय लगता है। कारण एक है, देश के प्रधानमंत्री है, प्रधानमंत्री के लिए किन चीजों का आप इस्तेमाल कर रहे हैं, किन शब्दों का आप इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके खिलाफ क्या ट्वीट कर रहे हैं, उस ट्वीट में कितनी सच चीजें हैं, कितनी झूठ चीजें हैं। सोशल मीडिया का जमाना है, हर चीज बिना फैक्ट चेक के पोस्ट होते रहते हैं। और ऐसे में एक इतने बड़े पद पर विराजमान व्यक्ति जो कि सर्वसम्मानित होना चाहिए, उसके बारे में ट्वीट करने से पहले आप एक बार उसका चेक नहीं करते, एक बार फैक्ट चेक नहीं करते हैं कि इंफॉर्मेशन जो आप प्रधानमंत्री के खिलाफ शेयर कर रहे हैं वो सही है या गलत। एक सिटीजन के तौर पर, विपक्ष की बात छोड़ दीजिए, एक सिटीजन के तौर पर भी प्रधानमंत्री के खिलाफ या एक बहुत ऊंचे पद पर विराजमान किसी भी व्यक्ति के खिलाफ किसी भी तरीके के इंफॉर्मेशन को साझा करने से पहले, सोशल मीडिया के जमाना में हम जी रहे हैं, हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम उसको फैक्ट चेक करें कि इन्फॉर्मेशन सही है या गलत, उसके बाद उसे सार्वजनिक तौर पर पोस्ट करें, ताकि जो लोग इसे शेयर करते हैं वो इसके बारे में, इसकी तथ्यता को बारे में, आ, उसके बारे में नहीं जानते। और खासकर तब जब आप खुद भी किसी पार्टी से किसी एक ऐसे पोजीशन को होल्ड करते हैं जहां पर आपकी भी फॉलोइंग ज्यादा है, तो ये चीजें जो है काफी सेंसिटिव चीजें हैं और ये चीजें विपक्ष को समझने में बहुत ही ज्यादा मुश्किल होती है, क्योंकि विपक्ष विपक्ष प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ बोलने की होड़ में इतना आगे निकल जाता है कि शब्दों गरिमा, पोस्ट की गरिमा और जिस तरीके से चीजें कही जानी चाहिए, इंफॉर्मेशन साझा करनी चाहिए, उसकी गरिमा तक भूल जाता है। और ये एक बार दो बार नहीं, कई बार इस तरीके से ये देखने के लिए मिला है। और यही कारण है आज आ, कहते हैं Abhishek Banerjee कि खतरे में लोकतंत्र है। सबसे पहले लोकतंत्र की जब बात करते हैं तो आपको बंगाल देखना चाहिए। बंगाल में जहां पर लोगों की अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है, बंगाल में जहां लोगों को दबा दिया जाता है, बंगाल में जहां पर आए दिन BJP के कार्यकर्ताओं की निर्मम हत्या कर दी जाती है। क्यों? क्योंकि उन्होंने BJP के साथ जाने का अपना मन बनाया है। बंगाल की बात करें जहां पे कई घरों में बच्चों को और बूढ़े औरतों को जिंदा जला दिया जाता है। बंगाल की हम बात करते हैं, बंगाल में Abhishek Banerjee के बयान होते हैं कि प्रोटेस्ट कर रहे थे, पुलिस पर जो है उन्होंने एक्शन लिया, अगर मैं होता तो सिर के सीधे बीच में गोली मारता। आप लोकतंत्र की बात कैसे कर सकते हैं? लोकतंत्र की बात तो आप छोड़ दीजिए, जब मीडिया कवरेज करने के लिए जाती है तो उनके शीशे तोड़े जाते हैं, उन पर लाठियां बरसाई जाती है। ये पश्चिम बंगाल के हालात है और आप गुजरात से कंपैरिजन कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल को आप रहते हुए गुजरात से आप कंपैरिजन कर रहे हैं कि गुजरात में लोकतंत्र नहीं बचा है। साफ तौर पर अगर आप देखेंगे कि बंगाल के हालात बद से बदतर हो जा रहे हैं, उसको डिक्टेटरशिप कहा जा रहा है, बार बार वहां पर सरकार गिराने के दावे किए जा रहे हैं। लेकिन लोकतंत्र की जब बात होती है तो अभी आपको अपनी जगह पर झांक के देखना चाहिए कि लोकतंत्र पश्चिम बंगाल में आज के वक्त में कहाँ बचा हुआ है, जहां पर लोग हर वक्त इस डर के साये में जीते हैं, जहां पर आपके विधायक और मंत्री खुलेआम कहते हैं कि बांग्लादेशियों को तब बसाना, तब वोटर आईडी में नाम लिखवाना जब वो तृणमूल Congress को वोट देंगे, वरना उनका नाम वोटर लिस्ट में आना नहीं चाहिए। खुलेआम धमकी देते हैं, तब आप लोकतंत्र के बारे में नहीं सोचते हैं। आप खुलेआम मीडिया के सामने कहते हैं कि मैं होता तो सिर के बीच में गोली मारता, तब आप लोकतंत्र के बारे में नहीं सोचते हैं। आपके विधायकों द्वारा इस तरीके की अपमानजनक टिप्पणियां की जाती है, तब ये लोकतंत्र का भाषण कहा जाता है। तो सही सारे सवाल है, जब आप इस तरीके की टिप्पणी करते हैं, जब आप लोकतंत्र की बात कहते हैं कि लोकतंत्र अब खतरे में है, तो जहां आपकी सरकार है वहां के भी लोकतंत्र की जिम्मेदारी आपकी होती है, वहां पर भी लोकतंत्र का क्या हाल है इसके बारे में आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र सिर्फ गुजरात या पंजाब या दिल्ली कहीं के लिए अप्लाई नहीं होता है, हर जगह हर राज्य के लिए अप्लाई होता है। और ऐसे में बंगाल की जो स्थिति है उसके लिए Abhishek Banerjee की टिप्पणी का हमें इंतजार जरूर रहेगा जब वो बात लोकतंत्र को लेकर कहते हैं। उन्हें यह भी पता होना चाहिए कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ या किसी भी प्रधानमंत्री के खिलाफ इस तरीके के मिस इंफॉर्मेशन फैलाना भी गलत है। लोकतंत्र का मतलब, फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब ये नहीं होता है, कतई नहीं होता है कि किसी के भी बारे में आप किसी भी तरीके के शब्दों का, मिस इंफॉर्मेशन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो साफ तौर पर आप देखिए, जैसी करनी वैसी भरनी आपने सुनी होगी और यही आलम इस यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। एक बार जमानत पर छूटते हैं तो दूसरी बार गिरफ्तारी होती है। कारण स्पष्ट हमने आपको बताया कि क्या था, मिस इंफॉर्मेशन फैलाने की कोशिश की, फैक्ट चेक में मामला सामने आ गया और इसी वजह से इनकी फिर से गिरफ्तारी की गई। लेकिन Abhishek Banerjee को लगता है कि ये गुजरात में लोकतंत्र खतरे में है। तो ऐसे में हमने आपको पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया है और इस पूरे मामले पर अब आपकी जो राय हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें। धन्यवाद।